गोहाना के खानपुर मेडिकल कॉलेज में काम करने वाले कर्मचारियों का दर्द झलका। कोरोना संक्रमित होने के भय से घर जाने पर डर लग रहा है। प्रशासन के द्वारा खानपुर मेडिकल कॉलेज को कोरोना को रोकने के लिए दीवार बताया गया है, लेकिन ये दीवार धराशायी हो चुकी है, जिसके कारण गोहाना के आसपास के गाँव पंचायत सरपंचों ने लिखित में डायरेक्टर को मांग पत्र दिया है। मेडिकल में काम करने वाले कर्मचारियों का गाँव में रोक लगाने के साथ संस्थान में रहने की व्यवस्था की मांग की गई है। मेडिकल कॉलेज में पिछले एक सप्ताह से डॉक्टर, नर्स, फोर्थ क्लास का कर्मचारी अनुबंध आधार पर स्वीपर व मरीज कोरोना संक्रमित हुए हैं, जिसके कारण यहाँ पर काम करने वाले गाँव में संक्रमित न फैले गाँव में आने पर रोक लगा दी गई है। वहीं गोहाना विधायक ने भी इस मामले पर प्रशासन का फेरियर बताया गया है। सरकार को यह पर उचित प्रबंध व व्यवस्था बनाने की अपील की है। खानपुर मेडिकल कॉलेज के स्वीपर व लैब टेक्नीशियन ने बताया कि गाँव में उन्हें आने पर रोक लगाई गई है, जिसके कारण उन्हें हालात खराब हो चुके हैं। लगातार पॉजिटिव वार्ड में काम करना पड़ रहा है, जिसके संक्रमण का खतरा बना हुआ है। वृद्ध माँ बाप व छोटे बच्चे हैं, उनके कारण भी संक्रमित हो सकते हैं। ऐसे में संस्था को खानपुर मेडिकल कॉलेज में रुकने की व्यवस्था की जाए। अपने विभाग के मध्य में मांग भी रख चुके हैं, लेकिन अमल में नहीं लाया गया है। इसके कारण काफी परेशान चल रहे हैं। गोहाना क्षेत्र के आसपास के गाँव के 11 सरपंच कर्मचारियों की संस्था में रहने की मांग को लेकर मेडिकल कॉलेज पहुँचे। सरपंचों ने बताया कि कर्मचारियों के कोरोना पॉजिटिव मामले सामने आने के बाद गाँव से आने वाले कर्मचारियों में संक्रमित होने का खतरा बना हुआ है। ऐसे में पॉजिटिव के संपर्क में आने वाले गाँव के भी महामारी फैलाने की लगातार संभावना बनी हुई है। आज मेडिकल कॉलेज डायरेक्टर से कर्मचारियों के रहने की व्यवस्था किए जाने की लिखित में मांग की, जिसे ग्रामीण क्षेत्रों ने इससे बचाव हो सके। वहीं डायरेक्टर रेणु गर्ग ने बताया कि कर्मचारियों के रुकने की व्यवस्था आराम सदन में किया गया है। कोविड 19 अस्पताल बनने के बाद यहां पर कर्मचारियों व डॉक्टरों की संख्या बढ़ गई ही गई है। ऐसे में सभी की रहने की व्यवस्था की जाएगी। मेडिकल कॉलेज में कुल 100 के करीब कोरोना पॉजिटिव मामलों का इलाज चल रहा है। अभी तक पाँच मरीज ठीक होकर अपने घर जा चुके हैं। नेगेटिव रिपोर्ट आने के बाद भी चौदह दिन तक क्वारंटाइन किया जाता है, जिसे ठीक होने वालों की संख्या कम देखी जा सकती है।
मैडम जी ने हमारी बात को उस दिन मान लिया था। ये आज दस ग्यारह दिन पहले की बात है।
कल मेरा गांव गामड़ी से मैं देवेंद्र मलिक सरपंच हूँ। मैंने अपने गांव के कर्मचारी जो कोरोना में ड्यूटी लगी है, संजय, फादर नेम उसका जगदीश है, उससे बात की। वो कहने लगा कि हमारी अब तक कोई भी मैनेजमेंट वहाँ पर किसी चीज़ की करी नहीं है। तो फिर हमने सभी साथी सरपंच उनको पंचायत बात की फ़ोन करके बार बार, तो इन्होंने सलाह मशवरा किया कि सुबह क्यों नहीं मैडम जी से दोबारा मिल लें। तो हमने आज जो है इकट्ठे होकर फिर दोबारा मिलने का काम किया। मैडम जी से हम मिले हैं, हमने लिखित में दिया है कि मैडम जी गांव को बचाना है तो इन लोगों को जो कोरोना वार्ड में ड्यूटी लगी है उनको सिर्फ यहीं पर स्टे किया जाए और उनका खाने का प्रबंध करवाया जाए। तो मैडम जी ने बिल्कुल मान लिया है। सही में थोड़ा बहुत टाइम गैप रह गया, जैसे वो पता नहीं क्यों रहा, वो तो मैडम जी ही बता सकते हैं उस बारे।
सरपंच आए हुए हैं, जितने भी पड़ोस के हैं, जितने गवांडी सरपंच हैं।
क्या मुख्य रूप से मांग?
मुख्य रूप से ये था कि जो कोरोना में जो ड्यूटी पर हैं वो अप डाउन ना करें, उनको यहाँ मेडिकल में ही रखा जाए, जिससे कि कोरोना फैलने का ज़्यादा वो है, क्योंकि वो अप डाउन करते हैं डेली। आज मैडम ने और डॉक्टर बत्रा ने आश्वस्त किया है कि कमेटी बना दी गई है और उनका यहाँ रोकने का इंतजाम कर दिया है।
से आते हो और कहाँ पर ड्यूटी है?
मैं खानपुर कला का रहने वाला हूँ जी और जी इमरजेंसी मेरी ड्यूटी है। नौ साल पुराना मैं स्वीपर हूँ जी यहाँ का बीपीएस मेडिकल खानपुर कला में मेरी ड्यूटी है जी। और जी एक पेशेंट पाया है गांव में पॉजिटिव कोरोना का, उसकी वजह से हमारे रास्ते में ट्रॉली अड़ा रखी है जी, बुग्गी अड़ा रखी है, ना तो हमने गांव में बढ़न देंदे यार हमने कमरा नहीं मिलता जी। हमारी भी सभी वो सोचो जी हमारे बारे में भी ना हमारी ड्यूटी यार कैसे करें, और फिर हम ड्यूटी करके गांव में जा नहीं सकते जी, हमारा रास्ता बंद कर रखा है, ट्रॉली अड़ा रखी है, बुग्गी अड़ा रखी है, हम गांव में बढ़ नहीं सकते जी। ये हमारी प्रॉब्लम है जी।
तो तो किस टाइम तक किस टाइम तक आपकी ड्यूटी रहती है?
मेरी ड्यूटी जी सात से दो बजे तक रहती है जी। दो बजे के बाद फिर यह सात बजे तक मॉर्निंग भी लगती है, इवनिंग भी लगती है, नाइट भी लगती है। हमारी तीनों शिफ्ट लगती है जी। मैं नौ साल पुराना स्वीपर हूँ इमरजेंसी का।
क्या नाम आपका?
मेरा नाम है जी सुबेश सिंह ओम प्रकाश का।
ठीक।
जी कल मैडम को हमने अपने डिपार्टमेंट में लेटर दिया था कि हमारी रहने की व्यवस्था यहाँ की जाए।
सामने देख।
तो हमारे एचओडी ने बताया, जो हमारा इंचार्ज है वो कह रहा है कि मैडम ने साफ मना कर दिया। कह रही है कि लैब में जो टेस्ट होते हैं वहाँ खून का सैंपल आता है, सीरम होता है, उसमें सीरम में कोरोना वायरस नहीं होता। अभी मैडम को भी पता होना चाहिए, आपको भी पता, सबको पता है। इतनी दूर से जब ये आ सकता है और हॉस्पिटल में कोरोना के पेशेंट हम जब यहाँ हॉस्पिटल में आ रहे हैं, तो हमारी मैडम से यही रिक्वेस्ट है कि हमारे रहने की व्यवस्था यहीं की जाए। हमारे बच्चे भी हैं, हमारे माँ बाप हैं, बुजुर्ग हैं, लगभग पचास से ज़्यादा एलटी हैं
कितने एलटी काम करते हैं यहाँ पे जो काम कर रहे हैं फिलहाल?
जो काम कर रहे हैं।
कोई ज्ञापन दिया इसको लेके?
ज्ञापन तो नहीं दिया मैडम को, एप्लीकेशन अपने डिपार्टमेंट में दी थी हमने, उसका जवाब ये डिपार्टमेंट ने बताया कि मैडम ने साफ मना कर दिया। अब मेरा नाम नरेश है जी।
क्या नाम है और?
व्यवस्था किस तरीके से की जाएगी?
हमारे पास में विश्राम सदन है और उस विश्राम सदन में हम लोगों ने व्यवस्था कर रखी है कि जो भी हमारे कर्मचारी आउटसोर्स के जिनको गाँव में जाने में दिक्कत होती है या हमें चिंता होती है कि भाई वो वहाँ पर जाएँगे और इन्फेक्शन ना हो, उनको हमने यहाँ पर रहने की व्यवस्था की हुई है और वहाँ पर रह भी रहे हैं हमारे आउटसोर्स के एम्प्लॉयज़। पर अब जैसे ये मेरा कोविड एक्सक्लूसिव हॉस्पिटल बन गया है तो लोग ज़्यादा आने की अंदेशा है, ज़्यादा मरीज़ आने की अंदेशा है, तो इसलिए ज़्यादा लोगों के लिए हमें रहने की व्यवस्था करनी है और वो हम ऑलरेडी।
देश अब तक चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर।